चलिए मैं आपको एक प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ ताकि आपको हार्ड डिस्क के बारे में अच्छे से जानकारी हो जाए। तो गाइस फोटो में आप देख पा रहे हैं, ये देखिए हमारे हाथ में एक Hard Disk Drive है। तो ये जो हार्ड डिस्क आप देख रहे हैं ये Laptop की हार्ड डिस्क है। जो Computer के CPU की हार्ड डिस्क होती है वो बड़ी होती है और Laptop में कुछ इस तरीके से हार्ड डिस्क लगी होती है, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो गाइस अब ये हार्ड डिस्क कैसे कार्य करती है, चलिए मैं आपको डिटेल्स में बताता हूँ। तो गाइस यहाँ पर क्या होता है, तो यहाँ पर आप ये जो गोल गोल देख रहे हैं, जो आपको यहाँ पर ये डिस्क लगी दिखाई दे रही है, आई होप आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो ये देखिए, ये एक डिस्क लगी होती है जिसको आप घुमा सकते हैं। तो इस डिस्क को प्लॉटर के नाम से जाना जाता है। इसको क्या बोलते हैं, इसको हम प्लॉटर बोलते हैं। अब Computer की हार्ड डिस्क के अंदर जितना भी डेटा स्टोर होता है ना, वो सारा इसी प्लॉटर के अंदर स्टोर होता है। ये कैसेट की तरह आपको या डीवीडी की तरह जो डिस्क लगी हुई दिखाई दे रही है, इसको हम प्लॉटर बोलते हैं। और Computer के अंदर जितना भी डेटा स्टोर होता है वो सारा इसी के अंदर स्टोर होता है। ऑलराइट गाइस, ये बिल्कुल कांच की तरह प्लॉटर होता है, कांच की तरह इसमें आप अपना चेहरा भी देख सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये हमारा वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है। तो गाइस ये हमारा प्लॉटर होता है। ऑलराइट गाइस, तो ये प्लॉटर कुछ इस तरीके से होता है और प्लॉटर के अंदर डेटा स्टोर होता है। अब गाइस यहाँ पर दूसरा कंपोनेंट जो मैंने यहाँ पर आपको बताया कि रीड राइट हेड लगा होता है, तो यहाँ पर आप देखिए ये दोस्तों, अब गाइस यहाँ पर आप ये जो वाला पार्ट देख रहे हैं जो मैं ये मूव कर रहा हूँ, तो इस पार्ट को कहते हैं रीड राइट हेड। अब हार्ड डिस्क के अंदर जितना भी डेटा स्टोर होता है ना, वो सारा इसी की सहायता से होता है। इस डिवाइस की सहायता से प्लॉटर के अंदर डेटा को स्टोर किया जाता है। डेटा को रीड राइट रीड करना है, राइट करना है, तो ये सारा का सारा काम हमारा ये रीड राइट हेड ही करता है। ऑलराइट गाइस, और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर एक सर्किट लगा होता है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो मैंने यहाँ पर आपको बताया था। तो यहाँ पर एक सर्किट लगा होता है, यहाँ पर काफ़ी सारे रजिस्टर, डायोड, ट्रांजिस्टर, आईसीज वगैरह लगी होती हैं और इसी की सहायता से हमारी हार्ड डिस्क को क्या किया जाता है, हमारी हार्ड डिस्क को ऑपरेट किया जाता है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। तो गाइस यहाँ पर आप देख रहे हैं यह प्लॉटर हमारा कुछ इस तरीके से घूमता है। और गाइस हार्ड डिस्क के अंदर एक और मेन पार्ट होता है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, मैं आपको इधर से दिखाता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आप देखिए ये जो पार्ट है ना, ये एक मोटर लगा हुआ है यहाँ पर, और इस मोटर का नाम होता है स्पिंडल मोटर। अब ये स्पिंडल मोटर क्या करता है, ये प्लॉटर को घुमाने का कार्य करता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो हमारा प्लॉटर है, तो ये जब घूमता है तो कैसे घूमता है, इस मोटर की सहायता से घूमता है। यहाँ पर एक ये मोटर लगा हुआ है और ये मोटर इस प्लॉटर को घुमाने के लिए लगाया जाता है। अब ये जब मोटर घूमता है, जब मोटर चालू होता है तो प्लॉटर घूमता है, प्लॉटर घूमता है तो ये रीड राइट हेड वर्क करता है, और ये जब वर्क करता है तो इसके अंदर डेटा स्टोर होता है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो हमारी हार्ड डिस्क के अंदर ये तीन मेन पार्ट होते हैं। एक होता है हमारा प्लॉटर जो कि ये लगा हुआ है, और दूसरा होता है हमारा रीड राइट हेड जो कि ये लगा हुआ है, और तीसरा होता है स्पिंडल मोटर। ऑलराइट गाइस, तो इस तरीके से हमारे Computer की हार्ड डिस्क कार्य करती है, इसके अंदर डेटा स्टोर होता है। तो इसके अंदर डेटा कहाँ पर स्टोर होता है, ये जो प्लॉटर लगा हुआ है इस प्लॉटर के अंदर सारा का सारा डेटा स्टोर होता है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो गाइस हमारी हार्ड डिस्क जल्दी ख़राब ना हो इसके लिए आपको दो तीन बातें पता होनी चाहिए। तो गाइस सबसे पहला पॉइंट तो ये कि आपको पता होना चाहिए जो हमारी हार्ड डिस्क होती है तो आपको हार्ड डिस्क को ऐसे पकड़ना होता है, ऐसे नहीं पकड़ना चाहिए। हमारी हार्ड डिस्क को ऐसे नहीं पकड़ना चाहिए। हार्ड डिस्क को जब भी पकड़ें तो ऐसे करके पकड़ें। ऐसे करके पकड़ने से क्या होता है, ऐसे करके पकड़ेंगे और अगर आपने इसको दबा दिया तो ये जो प्लॉटर लगे हुए हैं ना, ये प्लॉटर आपस में दब जाएंगे। तो जब आप अपनी हार्ड डिस्क को इस तरीके से पकड़ते हैं तो आपके प्लॉटर को कोई खतरा नहीं होता है। लेकिन अगर आप हार्ड डिस्क को इस तरीके से पकड़ते हैं तो ऐसे में आपकी उंगलियों से ये प्लॉटर दब जाते हैं। काफ़ी सारे प्लॉटर लगे होते हैं इसके अंदर, तो ये दब जाते हैं और ऐसे में क्या होता है, ये टूट भी सकते हैं और इनके अंदर जो डेटा है वो भी करप्ट हो सकता है। तो हार्ड डिस्क को जब भी पकड़ें तो ऐसे पकड़ें, ऐसे करके कतई ना पकड़ें, कभी भी ना पकड़ें। ऑलराइट गाइस, तो पहली बात आपको इसका विशेष ध्यान रखना है, हार्ड डिस्क को ढंग से पकड़ना सीखना है। हार्ड डिस्क को हमेशा ऐसे ही पकड़ना है, इसको हम इस तरीके से नहीं पकड़ सकते। ऐसे पकड़ेंगे तो हमारे जो प्लॉटर लगे हुए हैं ये आपस में प्रेस हो जाएंगे और प्रेस होने से ये ख़राब भी हो सकते हैं। ऑलराइट गाइस, इसके बाद में दूसरी बात आपको हमेशा ध्यान रखने की, हार्ड डिस्क जो होती है इसको हमें कभी भी आग के पास नहीं रखना चाहिए। जैसे आपके आसपास कहीं आग चल रही हो तो आग के पास इसको कतई ना रखें। अब ऐसा इसलिए क्योंकि दोस्तों इसके अंदर जो कंपोनेंट लगे होते हैं वो मैग्नेटिक कंपोनेंट होते हैं। जो हमारी Hard Disk Drive होती है ना, ये भी एक मैग्नेटिक डिस्क की तरह कार्य करती है। तो गाइस हमारी जो हार्ड डिस्क होती है ना, इसके अंदर कुछ मैग्नेटिक कंपोनेंट लगे होते हैं, या कहें तो इसके अंदर मैग्नेट लगी होती है। अब ऐसा इसलिए मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, हमारे पास एक स्क्रू ड्राइवर है, तो यहाँ पर देखिए इसके अंदर क्या होता है, यहाँ पर देखिए, ये देखिए चिपक गया ना। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये चिपक गया। तो यहाँ पर ये जो चिपक गया ये इसलिए चिपका क्योंकि इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है, या कहें तो इसके अंदर मैग्नेट लगी होती है। अब ऐसे में गाइस क्या होता है, जब आप इसको आग के पास ले जाते हो तो इसकी जो मैग्नेट की पावर होती है वो ख़त्म हो जाती है, और जब मैग्नेट की पावर ख़त्म हो जाती है तो ऐसे में ये हार्ड डिस्क आपकी ख़राब हो जाएगी, बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगी। तो आपको इसका भी विशेष ध्यान रखना है। तो गाइस ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी जिनके बारे में आपको पता होना बहुत ज़रूरी है अगर आप Computer का इस्तेमाल करते हो या आप Computer Science के स्टूडेंट हो तो। तो फिलहाल दोस्तों आज के इस वीडियो को हम यहीं पर क्लोज करेंगे। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला तो ऐसे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मन में कोई सवाल हो तो कमेंट कर दीजिएगा। तो हम जल्दी ही मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो के साथ। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो हम मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए और सीखते रहिए। जय श्री कृष्णा।